एक मित्र ने पूछा है, अक्सर लोगों की सोच होती है कि स्त्री को पूरा होने के लिए पुरुष की ज़रूरत है और पुरुष को स्त्री की। क्या स्त्री पुरुष अपने में अधूरे हैं कि उन्हें पूर्ण होने के लिए एक दूसरे की ज़रूरत पड़े? स्त्री और पुरुष अधूरे नहीं हैं, वो अपने आप में पूर्ण हैं, वो द्वैत की अभिव्यक्तियां हैं। स्त्री और पुरुष इस डुअलिटी के, इस द्वैत के एक्सप्रेशन हैं, अभिव्यक्तियां हैं। लेकिन ये जो धारणा चलती है कि स्त्री और पुरुष दोनों जब मिलेंगे तो पूर्ण होंगे, ये दृष्टि उचित नहीं है। स्त्री अपने स्त्रीत्व में परिपूर्ण है और पुरुष अपने पुरुषत्व में परिपूर्ण है। जो ये खिंचाव है और आकर्षण है वो Adwait में प्रवेश का है। अब ये चूंकि द्वैत की अभिव्यक्तियां हैं तो द्वैत का एक अभिव्यक्त हुआ ढंग भी अपने में पूरा है, लेकिन उस पूरे होने में भी एक चीज छूटती है जो उसको खींचती रहती है, वो है द्वैत के समाप्त हो जाने की स्थिति। तो इसीलिए संसार में स्त्री और पुरुष के बीच एक अदम्य आकर्षण है, ऐसा आकर्षण जो कभी मिटता नहीं। अब जब दोनों का आपस में मिलना हो, वो किसी भी धरातल पर हो, तभी वो परिपूर्णता घटती है। लेकिन इसमें एक बात और हमें समझ लेनी होगी। भारत ने इसको बहुत ही प्राचीन समय में बड़े स्पष्ट ढंग से सामने रखा था और आधुनिक मनोविज्ञान ने भी इसको रखा। भारतीय दर्शन की खोज अर्धनारीश्वर की एक अवधारणा हमारे सामने रखती है और आधुनिक मनोविज्ञान में हमने उसी चीज को समझा कि हर स्त्री के भीतर एक पुरुष है और हर पुरुष के भीतर एक स्त्री है, या इसको सही अर्थों में पुरुषत्व और स्त्रीत्व की तरह देखें, फेमिनिन और मैस्कुलिन क्वालिटी, जो स्त्रैण गुण और पुरुष गुण है, वो दोनों में दोनों हैं, दोनों का सम्मिलन और संतुलन वो आवश्यक है। अब बाहरी धरातल पर चूंकि प्रकृति ने, निसर्ग ने ही ये द्वैत इस तरह से अभिव्यक्त किया और देखा ये जाता है, माना भी ये जाता है और ये बात पूरी तरह उचित भी जान पड़ती है कि द्वैत की सुंदरतम और एक परम अभिव्यक्ति की तरह से स्त्री और पुरुष का होना है। यानी कि वहाँ पर द्वैत खिल उठता है। अगर द्वैत की भी खिलावट कहें, फ्लावरिंग कहें, तो स्त्री और पुरुष के होने में। इसीलिए वो भिन्नता इतनी हमको प्रगाढ़ ढंग से, गहरे ढंग से दिखाई देती है। तो जो स्त्री के भीतर गुण डाले हैं निसर्ग ने, प्रकृति ने, वो एक ढंग है, और जो पुरुष के भीतर गुण डाले हैं वो एक ढंग है। अगर गुणों के ढंग से हम देखेंगे तो ये परिपूर्णता है, बात को समझें। और अगर Adwait के दृष्टि से देखेंगे तो अभी ये खिंचाव, ये आकर्षण बनेगा जब चाहे वो स्वयं के भीतर ही स्त्रैण और पुरुष गुणों का संतुलन आ जाए, चाहे वो बाहर से आ जाए। बाहर की स्थितियाँ सहयोग देती हैं, इसलिए बाहर का कोई विरोध नहीं। जो भी भारत का तंत्र का दर्शन रहा उसने इसीलिए भीतर और बाहर दोनों का भेद नहीं रखा। tao का दर्शन जो है उसने भी भीतर और बाहर का भेद नहीं रखा, क्योंकि बाहर भीतर को कई बार सहायता देता है, संभालता है, और जो भीतर और बाहर दोनों की स्थितियां वो एक दूसरे को संभालती हुई हमको जान पड़ती हैं और होती भी हैं। तो ये दृष्टि लेकर चलने में हमको आसानी होगी कि बाहर का स्त्री हो या पुरुष हो वो भी उतना ही अनिवार्य है, और भीतर की स्त्री और पुरुष हो उनका होना भी उतना ही सुंदर है, परिपक्व है, और दोनों के होने से कुछ बड़ा सुंदर सुंदर रचा जाता है इस संसार में। और अगर व्यक्ति साधना में है, खोज में है, सतर्क है, जागरूक है, तो इस द्वैत के आकर्षण से, इस द्वैत के साथ चलते हुए वो Adwait की तरफ, उस नॉन डुअल नेचर की तरफ, अपने Adwait स्वभाव की तरफ आसानी से जा सकता है। तो स्त्री पुरुष का इस तरह से ही सम्मान भी होना चाहिए। अपने अधूरेपन को पूरा करने के लिए वो जाएंगे तो ऐसा कोई पूरापन उनको नहीं मिलना है, लेकिन वो जो परिपूर्णता और पूरापन है वो उनके अंतरतम में एक संतुलन के साथ आता है, जब स्त्रैण और पुरुष दोनों गुणों का एक सम्यक संतुलन उनके भीतर घट जाता है। तो इस तरह से इसको देखें, स्त्री अपनी स्त्रैणता में परिपूर्ण हो, पुरुष अपनी पौरुषता में परिपूर्ण हो, और वो परिपूर्णताएं जब मिलती हैं तो एक नई परिपूर्णता घटती है, जो कि मूल परिपूर्णता है, एक जो ओरिजिनल कंप्लीटनेस है। तो ये यात्रा है।